Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। और दोस्तों Group D भर्ती 2018 वाले कैंडिडेट के लिए बहुत बड़ी अपडेट आई है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सेंट्रल रेलवे यानी कि आपका जो मुंबई बोर्ड है उसने Group D 2018 वाले कैंडिडेट की 177 कैंडिडेट हैं जिनको मेडिकल में अनफिट की यहाँ पर एक लिस्ट जारी कर दी गई है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर रेलवे में अगर आप इस बोर्ड से अगर आपको यहाँ पर मेडिकल में अनफिट किया गया है तो किस प्रकार से आप रीमेडिकल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या प्रोसीजर होती है और यहाँ पर किन कारणों से रेलवे होती है अभ्यर्थियों को बाहर करती है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि रेलवे होती है वो कैंडिडेट्स को यहाँ पर बाहर क्यों करती है। देखिए बहुत सारे रीजंस होते हैं, लेकिन जो कुछ कॉमन रीजन होते हैं वो आपको बता दूं। पहला जो रीजन होता है वो ये होता है कि डीवी के टाइम आप एबसेंट हो, ठीक है। जब आपको डीवी के लिए बुलाया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उस समय आप एबसेंट हो, वहां पर पहुंचे नहीं। दूसरा कारण ये हो सकता है कि यहाँ पर आप जब डीवी में पहुंचे तो डीवी में आपको कोई प्रॉब्लम है उसकी वजह से आपको बाहर कर दिया गया, या मेडिकल में आपको कोई प्रॉब्लम होती है उसकी वजह से बाहर कर दिया गया। तो मेनली जो कारण होता है ना वो मेडिकल होता है। अगर आपका डीवी हो जाता है तो डीवी में तो आपको यहाँ पर एडजस्ट कर, करने के लिए बोल दिया जाता है, आपको यहाँ पर टाइम दे दिया जाता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट बना सकते हो। लेकिन अगर मेडिकल में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो आपका जो आपका विजन होता है ना, आई विजन, वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है रेलवे में। अगर आपका विजन, अगर आपका लो स्टैंडर्ड है, लो मेडिकल स्टैंडर्ड है, तो आपको रेलवे होती है वहां पर अनफिट घोषित कर देती है। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं सेंट्रल रेलवे मुंबई की। अब देखिए इसे यहाँ पर डाला गया है आरआरबी मुंबई की वेबसाइट पर। अब देखिए यहाँ पर यह बोला गया है कि हमने फर्स्ट स्टेज डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि फर्स्ट डीवी के बाद जो आपके अट्ठाईस चार दो हज़ार उन्नीस तो उसको कंप्लीट होने के बाद हमने यहाँ पर जो आपके स्टूडेंट थे उनको मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए भेजा। और यहाँ पर जो आपके रेलवे हॉस्पिटल थे जैसे कल्याण है, पुणे है, सोला सोलापुर है और आपका भुसावल है और नागपुर है, इनको यहाँ पर भेजा। और उसमें पाया गया कि जो कैंडिडेट थे, ठीक है, कुछ कैंडिडेट थे जिनको medical standard B two and C two इनमें फिट पाया गया, लेकिन उन्हें ए टू और बी वन कैटेगरी नहीं मिली है। तो यहाँ पर रेलवे का बोलना है कि यहाँ पर जिनको भी B two and C one category दी गई है उनकी सीट अवेलेबल है ही नहीं, इसलिए यहाँ पर आपके जो बी टू, सी वन और सी टू कैंडिडेट हैं इनको यहाँ पर रेलवे में अनफिट कर दिया गया है, मतलब इनको कोई पोस्ट अलॉटमेंट नहीं होगी। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि जो रेलवे मिनिस्ट्री होती है वहां पर क्या होता है कि आपकी जो पोस्ट निकलती है उनका सबका अलग अलग एक मेडिकल स्टैंडर्ड होता है और उस मेडिकल स्टैंडर्ड के अनुसार ही रेलवे होता है उन पोस्टों के लिए भर्तियां करता है। 2018 में जो वैकेंसी थी सबके लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड था ना वो आपके मैक्सिमम ए टू, ए थ्री और बी वन यही रखा गया था। अगर किसी का बिलो था, जैसे कि बी टू है आपका, इसके बाद में सी वन है और सी टू क्या है, अगर आपके इस चीज समझ नहीं आ रहे हैं तो सर ए टू क्या है, ए थ्री क्या है, बी वन क्या होती है, तो इसके ऊपर मैंने स्पेशल वीडियो बना रखा है कि मेडिकल स्टैंडर्ड दिए कैसे जाते हैं, तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए ये लिस्ट है उन कैंडिडेट की यहाँ पर बताई गई है और ये लिस्ट 177 कैंडिडेट की है जो यहाँ पर मेडिकली अनफिट किए गए हैं। अब रेलवे ने आपको मौका दिया है एक महीने के अंदर आप जो है आप वहाँ पर आपकी जो मेडिकल अपील है वहाँ पर कर सकते हैं। तो मेडिकल अपील करनी कैसे है उसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बना रखा है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, यहाँ पर आई बटन में आपको लिंक दे दूंगा, उस वीडियो को पूरा देख लीजिए गाइज, किस प्रकार से आपको आपकी मेडिकल अपील करनी है। और मेडिकल अपील करने के लिए जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको करना है क्या, देखिए उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर ये वेबसाइट खुल जाएगी। अब यहाँ पर देखिए यूजर साइन इन का ऑप्शन आ रहा है, आप इस यूजर साइन इन के ऑप्शन पर टिक कीजिए। अब देखिए यहाँ पर यूजर साइन इन पर टैप करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका पीईटी का जो रोल नंबर है वो यहाँ पर डालना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको जो फर्दर अपडेट है यहाँ पर बता दीजिएगा किस प्रकार से आपको अपील करनी है। तो उस वीडियो को आप देख लीजिए, मैंने आपको पूरी डिटेल बता रखी है कि आपका किस प्रकार से आपका मेडिकल जो रीमेडिकल है वो किया जाता है, कितने रुपये की डीडी लगती है, जब आपका रीमेडिकल करता है तो किस प्रकार से आपके जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो चेंज होंगे नहीं होंगे, पूरा प्रोसेस बताया। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर लिंक दे रखा है या आई बटन पर इधर जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। बाकी अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं इसके ऊपर आपको रिप्लाई करने का देने का पूरा कोशिश करूंगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।